हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आज की लेटेस्ट कॉम्पिटिटिव एग्जाम और जॉब अपडेट बताऊँ तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक्स, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले रेवेन्यू, क्योंकि राजस्व कर्मचारी की काफ़ी चर्चा थी कि क्या कब से होगी, और जहाँ तक मुझे जो न्यूज़ मिली है उसके अनुसार आरसी रेवेन्यू क्लर्क राजस्व कर्मचारी आरसी की अनुशंसा कर दी गई। आप लोग भी अपने स्तर से कर सकते हो कि अब जो है, क्योंकि अब आप लोग सेलेक्टेड कैंडिडेट हैं और आप लोगों की जिज्ञासा अब बढ़ गई होगी। पहले क्या था कि आप सक्सेस नहीं थे तो दूसरे एग्जाम की भी सोचते थे, अभी तत्काल जो है बाद में सोचेंगे ये अलग बात है, लेकिन अभी जो है ये अनुशंसा मुझे जहाँ तक जानकारी हुई है पहुँच गई है। अब इस पर डिसीजन क्या लिया गया, अभी डिसीजन नहीं लिया गया, तो हो सकता है दो चार दिन लगे या अगले सप्ताह आपकी नोटिफिकेशन है जो कि आ जाएगी कि कब क्या करना है। तो ये अपने स्तर से, मेरे स्तर से तो यही कि अब जो है पहुंच गई है। अब उस पर क्या निर्णय लिया गया है ये अभी तक क्लियर नहीं हुआ। तो ये अच्छी खबर है, खासकर तैंतालीस सौ तिरपन जो अभ्यर्थी इंतज़ार कर रहे थे कि क्योंकि सबसे बड़ी संख्या जो है BSSC इंटर लेवल में यही है, और उसमें भी वही प्रक्रिया रहेगी जो सब में थी। आपको मूल प्रमाण पत्र सब ले जाने हैं, दो सेट में ले जाने हैं, फोटो कैरेक्टर वाला मैंने बताया ही कि जो भी अगर नहीं है तो कैरेक्टर ऑनलाइन कर दे एसपी के यहाँ, अगर मांगता है कि सिर्फ कैरेक्टर चाहिए, क्योंकि आपने पंचायत सचिव में देखा, तो कम से कम ऑनलाइन ज़रूर कर दे, कम से कम कि आपने जो लिखा हुआ उसका प्रक्रिया कम से कम शुरू कर दिया है। अगर शपथ पत्र मांगता है तो शपथ पत्र वाला आप नोटरी में जाएँ या एसडी ऑफिस में जाएँ तो ये बन जाएगा। तो ये सब प्रक्रिया है जो कि आप जो देखे हैं ये सब कर लें। कैरेक्टर वाला कम से कम नहीं है तो एसपी वाला ऑनलाइन ज़रूर कर दें, जो लोग नहीं किए हैं उससे एक सबूत हो जाएगा कि आपने ये जो कर दिया है, जैसे ही बनेगा वो दे दिया जाएगा। उसके बाद आते हैं अब, क्योंकि कल से जो कि फॉर्म भराएगा, ये जो है एडिट करने वाला जो है वो रहेगा, तो उसके बारे में जो परफॉर्मा है उसी को देखते हैं। तो इंटर लेवल वाला और कल से जो कि शुरू होगा, आज इक्कीस तारीख है, ये इसी तरह का एक फॉर्मेट बनाना, क्या क्या चीज़ चेंज हो सकता है नहीं हो सकता। फोटो वाला तो संभव नहीं लिख रहा, अगर दिया जाएगा तो अच्छी बात, क्योंकि साक्ष्य के साथ देना है, ऐसे नहीं कि आपका जो मन हुआ वो चेंज कर सकते हैं, सबूत रहेगा तभी चेंज करेंगे। ये सब तो आपको बताया। तो कॉलम में क्या क्या लिखाएगा बता देता हूँ। मान लीजिए कि आपके नेम में है जो कि गड़बड़ है, तो वो दिया हुआ था ही, नेम में कॉलम एक दे देना है। ऑनलाइन आवेदन में जो कि त्रुटि संख्या पर मान लीजिए कि तीन चार पाँच छः सात त्रुटि मान लिया, ऐसा संभव नहीं है लेकिन मान लिया है। पहला में नाम गलत है वो तो बताया गया था, राम कुमार, कुछ में स्पेस नहीं रहता है, स्पेस या राम कुमारी ही लिखा गया। चलिए तो इसको इसको सुधार, वांछित सुधार में क्या कर देना है, राम कुमार कर देना है, कुमारी नहीं होगा, या स्पेलिंग मिस्टेक हो गया तो उसको सुधार लेना। डीओबी में आपका मान लीजिए अठारह दो उन्नीस सौ अंठानवे, जबकि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, कुछ लोगों का तो क्या होता है जो ऑल्टो मान लीजिए अठारह दो उन्नीस सौ नब्बे लिख हो गया है, तो इसको आप सुधार कर आपका अंठानवे लिखा गया रियल में नब्बे है तो इसको नब्बे कर सकते हैं, तो ये सुधार सकते हैं। तीसरा आएगा आप अगर कैटेगरी का दिया जाता है, मान लीजिए कि आप बीसी हैं और बीसी भरा गया, लेकिन हैं आप क्या ईबीसी, तो यहाँ पर ईबीसी, लेकिन उसका साक्ष्य होना, अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, तो आप लोग इसको कैटेगरी को भी चेंज कर सकते हैं। और भी जो अन्य क्राइटेरिया है चेंज करने की, फादर्स नेम गलत है तो फादर्स नेम भी यहाँ लिख देंगे, मदर नेम में गलत है, जो जो चीज़ नहीं चेंज फादर नेम में मान लीजिए कोई छूट गया तो उसको भर दें और यहाँ पर सुधार वाले, और उसका जो है प्रमाण पत्र में है जो कि चाहे मैट्रिक की हो इंटर की हो, कम से कम ये या ग्रेजुएशन की हो, कोई एक सबूत होना चाहिए, साक्ष्य होना चाहिए। तो अगर साक्ष्य नहीं रहेगा तो गड़बड़ हो जाएगा। तो ये सब चीज़ें हैं जो कि आपके फॉर्म में जो कि आपको और भी जो चीज़ें आपको लगती है गलतियाँ, मैंने कल भी कहा था कि आप लोग एक बार फॉर्म को जो कि ज़रूर देख ले, ये घमंड में ना रहे कि मैं है जो कि कभी गलत नहीं भरा, इसमें गलत, और मैंने देख लिया, फिर से एक बार देख, ठीक है आपने सही ही भरा होगा लेकिन फिर भी एक बार देख ले, जिससे कि कल जो है वो मौका। और उसको इसी तरह एक आवेदन है जो कि ये जो प्रिंट है इसको साइबर कैफे में जाएं, एक प्रिंट निकाल लें, आपको बना लिखने की भी ज़रूरत, जहाँ जहाँ जो भरने का है, पंजीकरण संख्या, रजिस्ट्रेशन संख्या, ये सब है जो कि कर लें। मोबाइल नंबर वाले को क्या करें, मोबाइल नंबर क्योंकि आपका मान लीजिए कि भुला गया या चेंज हो गया, तो ये जो है आपको अभी सुधारने के लिए स्पष्ट रूप से नहीं कहा गया। हालांकि इससे बहुत ज़्यादा कोई ये नहीं है, लेकिन इसमें अभी तक जो है सुविधा ये नहीं दिया गया कि आपको मोबाइल नंबर और ईमेल ये सब चेंज होगा। तो ये आवेदन है जो कि आपको इसी तरह कॉलम वाइज है जो कि बना लेना है और कल से जो कि आपको लिंक पर अपलोड करना है, उसके साथ है जो कि भेज भी देना है। उसके बाद बहुत सारे लोग परीक्षाओं की तिथि के बारे में भी पूछा, हालांकि इसकी तिथि कोई अभी भी स्पष्ट नहीं, क्योंकि अभी जो कार्य चल रहा ओनली अनुशंसा पर चल रहा है इंटर लेवल वाला में बहुत सारे, क्योंकि बयालीस पद हैं तो समय तो लगेगा, दो पद के तो आपने देखा, तो धीरे धीरे जो कि बीएसएससी निकालने के बाद है जो कि ये प्रक्रिया, फिर BSSC Inter Level Second की जब इंटर लेवल फर्स्ट की पूरी प्रक्रिया हो जाएगी, क्योंकि कल आपने देखा होगा कि कुछ चर्चाएं थी और ये चर्चाएं क्या थी इसको भी देखते हैं। और ये पद भरने को लेकर था और ये देखते हैं कि क्या था इंटर स्तरीय से, क्योंकि इंटर स्तरीय में एक प्रक्रिया भी, भी है जो कि बाकी है। और अब देख रहे हैं एक सौ सतहत्तर है जो कि अभ्यर्थियों को आयोग ने कहा है कि हम काउंसलिंग करा सकते हैं, लेकिन मांग क्या चल रही है सत्रह सौ अठहत्तर अभ्यर्थियों, उन्होंने कहा कि ये मेरे अधिकार क्षेत्र में नहीं है। अधिकार अगर सरकार है जो कि आदेश देगी तब ये संभव है मामला सरकार को भेजा जाएगा। मतलब ये अगर आदेश मिलता तो ये सत्रह सौ अठहत्तर तो ये लोगों को मौका मिलेगा, नहीं तो एक सौ सतहत्तर पर आपकी तय है BSSC Inter. ये जब पूरी प्रक्रिया हो जाए उसके बाद जो कि वैकेंसी निकलने की प्रक्रिया शुरू हो सकती है, अक्टूबर में शुरू हो सकती है। देखते हैं देखते हैं कि कितने समय और लग सकती है। तो ये रहा आपको BSSC Inter Level की है जो कि मांग यही चल रही है, सीटों के भरने की प्रक्रिया चल रही है। उसके बाद है जो कि आप देखते हैं सी सी टी जो है बी एड का है जो कि पच्चीस से कर सकेंगे कॉलेज चयन। तो ये आपका रिजल्ट है जो कि जारी कर दिया गया, काउंसलिंग का तिथि भी जारी कर दिया है पच्चीस जुलाई से लेकर चार अगस्त तक है जो कि Bihar C T B Ed L M U in log in करके है जो कि काउंसलिंग व काउंसलिंग संस्थानों में नामांकन कर रजिस्ट्रेशन कर सकें। सभी सफल अभ्यर्थियों को काउंसलिंग में भाग रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य रहेगा। छत्तीस हज़ार आठ सौ पचास सीट है, कितने अभ्यर्थी है जो कि पास हुए, क्योंकि छियासी से सतासी परसेंट है जो कि एक लाख सैंतालीस हज़ार है, तो जिनका नंबर ज़्यादा रहेगा उनका अच्छा रहेगा। इनमें छः सरकारी, उनतीस अंगीभूत, तीन सौ दो प्राइवेट, बीस अल्पसंख्यक, आठ महिला व एक पुरुष कॉलेज भी है जो कि शामिल है। अधिकतम है जो कि बारह कॉलेजों का है जो कि चयन कर सकते हैं। काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन शुल्क है जो कि एक हज़ार है अनारक्षित के लिए, बी सी, बी सी महिला, ई डब्ल्यू एस दिव्यांग के लिए साढ़े सात सौ, पाँच सौ एस सी एस टी के लिए। दो वर्षीय बी एड के लिए है जो कि ये पर के काउंसलिंग के लिए रजिस्ट्रेशन इस प्रकार होगा, ये दिया हुआ है। रजिस्टर्ड ईमेल लॉग इन पासवर्ड करें, रिजल्ट एवं रैंक को सत्यापित कर ले। उसके बाद कॉलेज का चुनने की प्रक्रिया है। तो ये है जो कि उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। मत्स्य विकास पदाधिकारी का है जो कि B T S C Bihar तकनीकी सेवा आयोग द्वारा रिजल्ट निकाल दिया गया है। काउंसलिंग का रिजल्ट है दो सौ सात अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया, इनमें सतासी अनारक्षित, इक्कीस ई डब्ल्यू एस, चौंतीस एस सी एस टी एक है और बी सी चौबीस और तैंतीस ई बी सी और सात बी सी में दो सौ बारह रिक्तियों के पाँच पद खाली रह गए हैं। उसके बाद आते हैं दूसरी खबरों पर। उत्पाद सिपाही क्योंकि झारखंड से निकला था, देख सकते हैं कि यहाँ पे तेईस पच्चीस हज़ार तीन सौ पचपन आवेदन कितने हैं, पच्चीस हज़ार तीन सौ पचपन आवेदनों को रद्द कर दिया गया है और ये आवेदन इन्होंने परीक्षा शुल्क का भुगतान नहीं किया है। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने रद्द आवेदनों का रोल नंबर है कि जारी कर दिया, साथ ही निर्देश दिया जिनके फोटो है और हस्ताक्षर अपलोड नहीं किया उन्हें इक्कीस जुलाई से सत्ताईस जुलाई तक अंतिम मौका दिया जा रहा है। इस दौरान वे इसे अपलोड बता दें कि उत्पाद सिपाही के लिए पच्चीस फरवरी से दस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक जो कि यह आवेदन लिया गया था। उसके बाद आते हैं अगली खबर पर।
और ये क्या नियुक्ति के आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में हुई सुनवाई। तो ये जो छठी जेपीएससी का जो मामला चल रहा है इस और इस बीच राज्य सरकार की ओर से शपथ पत्र दाखिल कर कहा गया कि संशोधित परिणाम के बाद बाहर में साठ नौकरी करने वालों को समायोजित नहीं किया जा सकता। राज्य सरकार के पास है जो कि 2021 में मात्र अड़तीस पद ही रिक्त है। ऐसे में साठ लोगों को समायोजित करना असंभव है। सभी चयनित अभ्यर्थी जो वर्तमान में नौकरी कर रहे हैं, सुनवाई के दौरान है जो कि कहा कि विज्ञापन के साथ क्वालिफाइंग का अंक है जो कि कुल प्राप्त जोड़ना सही है। उनकी ओर से बहस पूरी कर अब इस मामले में प्रतिवादियों की ओर से वरीय अधिवक्ता है जो कि कपिल सिब्बल और ये सब पक्ष जो कि रखेंगे। 326 है जो कि अधिकारियों की हो चुकी है नियुक्ति और छठी जेपीएससी में जो कि इसमें 60 नए अभ्यर्थी जो कि चयनित हुए हैं। जेपीएससी की परीक्षा के तहत 326 अधिकारी को नियुक्ति हो चुकी है और अपील को जो कि खारिज किया गया है। उसके बाद आते हैं फर्जी सर्टिफिकेट पर है जो कि जो लोग बहाल हुए हैं अमीन कानून को उनको है जो कि हटाया जाएगा। छः हज़ार पद कानून और अमीन की बहाली किया गया था। सर्वे कार्य में तेजी अमीन में बहाल में कई लोग ऐसे संस्थान से सिविल इंजीनियरिंग का डिप्लोमा प्रमाण पत्र ला कर दे दिए हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ गलत डॉक्यूमेंट्स जो कि ना दें, जो क्योंकि जांच जरूर होती है। जहां इस कोर्स की पढ़ाई तक नहीं होती ऐसे फर्जी प्रमाण पत्र बुंदेलखंड विश्वविद्यालय मेघालय विश्वविद्यालय से बनाए गए। अब तक की ये जांच में 200 मामलों में फर्जीवाड़ा सामने आने पर सर्वे निदेशालय ने एफ I R दर्ज कराई, जिससे सवा दो सौ ज़्यादा अमीन अभियुक्त बनाए गए। दस कानून को भी फर्जी पाए। इन सभी से इनकी कार्यावधि वेतन भी वसूला जाएगा। इसके अलावा प्रमाण पत्रों की जांच में जब दर्जनों की संख्या में फर्जीवाड़ा सामने आने लगे तो 350 अमीन और कानूनों ने त्याग पत्र दे दिया। तो ये आप देख रहे हैं कि नकली सर्टिफिकेट का क्या हाल होता है और बहुत तकलीफदेह होता है। शुरुआत में तो अच्छा लगता है कि गलत भी चलो नौकरी लग गया, लेकिन सशर्त त्याग पत्र ले लिया, पूरे कार्यकाल का वेतन भी वसूला गया इनसे। हालांकि इसके जिनका प्रमाण पत्र पर एफ I R दर्ज की गई वहीं 250 ऐसे जो बीच में ही नौकरी छोड़कर फरार हो गए, इनके बारे में अलग से जांच की जा रही है, इनके बारे में गड़बड़ी पाई जाएगी तो उन पर मामला दर्ज किया जाएगा। पैंतीस मामले नालंदा से हैं, बेतिया से तेईस, किशनगंज से उन्नीस, बेगूसराय में सत्रह, अरवल में सत्रह, ये सब मामले हैं जो कि मतलब आप लोगों भी BSSC Inter Level में है तो ये सब जो कि गलतियाँ अगर आपने की होगी तो आपको भविष्य में परेशानी हो सकती है। इसीलिए मैं कभी भी किसी को गलत सर्टिफिकेट या गलत राय नहीं देता हूँ, क्योंकि आज आप बच सकते हैं लेकिन भविष्य में आपकी जितने भी डॉक्यूमेंट्स दिए हैं सबकी जांच की जाएगी। और बहुत सारे लोग ये नहीं जानते हैं कि सोचते हैं कि जो लगा दिया किसको फुर्सत है जांच करें, नहीं, ये एक प्रॉपर चैनल है हर ऑफिस का, वो चेक होगा ही, भले ही एक साल दो साल के बाद हो वो अलग बात है, लेकिन चेक जरूर होती है। जल्द होगी ढाई हज़ार अमीनों की बहाली। तो बिहार में जो कि अमीनों को इसके मद्देनज़र जल्द ही विभाग स्तर से फिर से करीब ढाई हज़ार अमीन की है जो कि बहाली की प्रक्रिया है जो कि किया जाएगा।
और इसके लिए तैयारी से जल्द ही इसकी प्रक्रिया शुरू। फर्जी डिग्री पर बहाल जांच चल रही है और अंतिम चरण में है और किसी तरह की गड़बड़ी पाए कर्मी उन पर एफ I R करके वेतन वसूली किया जा रहा है। और ढाई हज़ार अमीनों की बहाली की प्रक्रिया जो कि फिर से जो कि शुरू हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे पद खाली हो गए और कुछ पद खाली पहले से ही है। तो ये रही आज की अपडेट। तो इसी के साथ धन्यवाद।